पत्ता गोबी की सबजी भूजिया आपने कई बार खाए होंगे पर क्या आपने कभी पत्ता गोबी से बनी हुई पनीर की सबजी खाई है अगर नहीं खाई ना तो ये रेसिपी आप जरूर पुराट देखिए पुरी वीडियो के देखिए बिना स्कीप किये हुए क्योंकि भी कि पते विभी से पनीर बनाया है और पनीर का जो है सभजी बनाया है मैंने तो इससे पहले ह spoil dont मैं संघीत आप सबका स्वागत करते हूं अपने चैनल पर तो फ्रेंड्स देर न करते हुए। इचलिए रशीपी शुरू करते हैं तो इसके लिए न मैंने एक बड़ा तुकड़ा एक इंच और ये आधा हाफ में पत्ता को भी ली हूँ काट करके और एक हरी मिर्च इसमें मैंने एक दाल चीनी का टुकड़ा डाला है तो अब गैस अन कर देंगे मितलब चढ़ा देंगे गैस पर और ये मैंने मटर भी लिया है तो मटर पनीर जैसी बनती है सबजी बहुत ज़्यादा स्वाधिश्ट लगती है इसको ना मुबाल लेंगे थोड़ी देर कि पहले अभी मैंने यह धक करके थीन मिनट इसको उबलने दिया है इस तरह से और इसके बाद ना इसको मैं इस तरह से पलट दूंगी ताकि मतलब इधर इधर स्वाइड भी अच्छे से यह सॉप्ट हो जाए तो बहुत ज्यादा इसे पर फूपनी करना है मतलब करतागोबी को और टमाटर को भी इतना उबालेंगे कि इसका छिलका जो है अच्छे से उतर जाए तो कम से कम इसे साथ से आठ मिनट इस तरह से ढख करके हम इसे पहले पका लेंगे और यह दिखिए हो गया है यह साथ मिनट के करीब वलते हुए हो गया है पानी में तो अब हम चेक कर लेंगे कि हमारा टमार जो है इसका च्छिलका उतर रहा है कि नहीं यह तो हो गया है कि नहीं अश्ोकुने की लग वाल चुना तो यह में गैस बंद दे रही हुआ हूं और यह थे चीलका इस तरह से असानी से निकल जा रहा है और हम क्या करें गे कि इससे निकाल लेंगे इस पत्ते गोभी को पहले और थोड़ा देर के लिए रख देंगे ताकि थोड़ा थंड़ा हो जाए तब हम और इधर न मैं ये निकाल ले रही हूं ये शॉप्ट हो गया है प्याज भी और ये टमाटर भी तो इन सब को निकाल करके और थोड़ा ये जब थंड़ा ह कर लेंगे ये निकाल के रख दे रही हूं और साथ में ये अद्रक और ये शुखी लाल मिर्च सारे चीजों को हरी मिर्च सभी को निकाल लेंगे ये देखिए छिलका असानी से उतर जा रहा है तो इस तरह से हम उताय करके इसको पीस लेंगे और ये जो मटर है ना इसे भी हम निकाल लेंगे तो इस तरह तरीके से बनाएंगे ना फ्रेंड्स तो बहुत ही जटपट से बन जाता है ये सबजी और बहुत ज़्यादा स्वादिश्क लगता है उप्दम से पनीर को टकर देने वाला ये सबजी है नई रेसिपी है आप जरूर ट्राइ कीजिएगा और अपने दोस्तों में वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा दोस्तों ताकि इस नई रेसिपी का वह भी लाब उठा सके तो ये ना पत्तागों भी को काट लेंगे और बीच कहीं जो कड़ा वाला भाग है ना इसको हटा देंगे हम काट करके दालेंगे इसमें तो इसको अभी मतलब रफली चॉप करेंगे मतलब बड़ा बड़ा ही टुकड़ा में काट लेंगे क्योंकि इसके इसे अब हम ना पीसना है ग्राइंडर जार में और जो भी इसके सक्त भाग है ये उपर वाला ये देखिए डंटी इसकी इसे भी हम हटा को दोलेंगे तो फ्रो दूद में अब इसमें नहीं डालेंगे दोस्तों तो ढ wasn't डूद डालेंगे और ये दूद पे थोड़े जमी हुए मलाई है और दूद मैंने दोस्तीनि भी मतला है इसी से पीसें हम इसे इसे इसमें मानी कंशी नहीं करेंगे तो यह देखिए, मैंने पीस लिया इसे, यह मतलब अदम पतला चिकना ऐसा फाइन इसका पेश्ट जैसा बना लेना है, तो इन सब को अब निकाल लेंगे एक बॉल में, और अब हम इसको किस तरह से पनीर बनाएंगे यह देखिए, इसमें मैंने डाल दगी हूं यह अधरक ल इसमें बेशन डालेंगे चना का, तो यह अभी मैं डाल रही हूं और इसको मिक्स करेंगे, और इसमें मतलब इसको अच्छे से मिला लेंगे ताकि इसमें जो भी है गुठलिया ना रहें, लंच नहीं रहें, इन सब को इस तरह से मिलाते हुए, इसका स्मूथ सा बेटर मतल तो यह गीला है, तो यह हाफ कॉप मैं और बेशन ली हूं, तो टोटल मैंने ना 120 ग्राम के करीब बेशन लिया है, तो इसलिए ना जब हम पीसेंगे ना पत्तागोबी को तो ज्यादा पानी यूज नहीं करेंगे, यह ना मैं एक चुटकी के करीब ना बेकिंग शोडा डा देंगे तरह से, और इन सब को फैला देंगे अच्छे से, तो इसलिए दोस्तों मैं बोल दी हूं कि मैं जब पत्ता को भी पीसेंगे तो ज्यादा उसमें पानी का यूज नहीं करेंगे, प्योंकि अगर ज्यादा पानी डाल देंगे तो फिर हम जब बेटर बनाएंगे ना तो इस तरह से में धग करके, और इसमें धखकन हम लगा देंगे और ये इसको अच्छे से में लब स्टीम कर लेंगे जब तक से इसका ये पूरी तरह से स्टीम नहो जाया, और ये जो हमने निकाल के रख़ा है ना टमाटर को प्याज को इन सब को काट लिया मैंने और इन स दखिए मैं चेक कर ले रही हूं, तो इस तरहे से आप चेक कर के के दयार लिजीएगा कि इसना समय लग रहा है भादा भ सकते हैं इसमें के गणिर का घरता थे क्लिफ आप même यह ठीक लिप जो हूं तो यह मैं निकाल ले रही हूं उस पर से गैस के उपर से और यह थंडा हो जागा तब हम इसको कट करें मतलब इसका काट लेंगे हम पीसे समें वनीर को तो चलिए उसके पहले ना जब तक थंडा हो रहा है मैं अधर पड़ाई चड़ाई हूं और यह जो है तेल डाला मैंने जीर डाला है दो तरश पत्ता और अब नए जो पीस रखात है ना ने टमाटर की प्यूरी और प्यास की तो यह सब हम इसमें डाल देंगे और इसमें थोला सा हम पानी भी डालेंगे इसमें तो यह मैंने जार को दोग करके पानी उसका डाल करके मिलाद दे रही हूं और इसे आप मतलब भून लेंगे तो जब तक से हमारा यह ठंडा हो रहा तो यह देखिए ठंडा हो गया तब हम इसके पीसिस में कट कर लेंगे तो जो भी आप आकार में काटना चाहें आप काट लीजिए मैं क्यूब में कट कर ले रही हूं ताकि देखने में बिल्कुल ही पनीर की जैसा ही लगे और यह देखिए बहुत ही आसानी से निकल जाता है यह इसकी पीसे जो है और सब्जी बहुत ज़्यादा स्वाधिश लग है आपने बहुत ज़्यादा स्वाधिश्ट बनती है यह सब्जी तो फ्रेंड्स वीडियो रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कॉमेंट एंड शेयर जरूर कीजिएगा और हाँ दोस्तों मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब किये बिना बिल्कुल मत जा पावराण मेंने और केस्मीरी लाल मिल्झ है तो इसे नंगी की बहुत अच्छी आती है और यह तीका जो खम होता है काश्मीरी और मैंने गरम चला डाला हाफ चमश के करीब तो आप जरूर ज़ूर शेंड़ ये गार यह अधरत लाषूं का पेस्ट है विसे भी उम इसमे डालेंगे जिसेकि सब्जी बहुती स्वादिष्ट बनेगी और यह नमक केस्ट के कॉडिंग और हुआ पूर्ड करके भून लेंगे और यह जो मतर भी उबाल के रखा था हमने न इसे भी मैं डाल रही हूं और इस तुर भी डाल करके इस तरह से मसाले में भून लेंगे अच डाल करके भी इसे भून लेंगे तब तक से तेल जो है अलग नहीं लगे और यह घर की फ्रेस जो है मलाई दूद मतलब दूद और थोड़ा सा इसमें मलाई है चाली जो भोलते हैं वह डाला मैंने तो ना इसे सब्जी ना और ज्यादा स्वादिस्ट लगती है तो आप जरू अब यह घर करके हम मिला लेंगे अच्छे से तो यह सब्जी ने बहुत ज्यादा स्वादिस्ट लगती है तो इस तो आप जरूर बना करके देखिए तो यह हो गया है भून गया है तो इसमें हम पानी डाल देंगे थोड़ा सा और इन सब्चुना हुदर से मिलाते हुए य िसलेखिये साभी पनीर की सबजी डेखने में थेशच को और इंहेंस करने के लिए मैंने थोड़ा सा कसूरी मेथी डाला है तो जिससे की टेस्ट और ज्यादा बढ़ जाता है तो यह हो गया है सब्जी देखिये में गैस बंद कर दे रही हूं और इसको निकाल लेते हैं तो फ्रेंड्स ये सब्जी आप जरूर एक बाद ट्राइ कीजिएगा बनाईएगा और बनाने के बाद ना कॉमेंट सेक्षन में जरूर कॉमेंट कीजिएगा कि सब्जी आपने बनाई तो कैसी बनी तो इस नए रेसिपी को आप जरूर ट्राइ कीजिएगा दोस्तो पत्ते गुबी से पनीर की सब्जी बहुत ज़्यादा स्वादिश्ट बनती है मुझे उम्मीद है कि आप बनाएंगे तो आपकी भी सब्जी इस तरह से स्वादिश्ट बनेगी तो फ्रेंड्स जाने से पहले मुझे सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और यह घर की फ्रेश मलाईए मैं डाल रही हूं तो दोस्तों नए साल की हर अधिक शूब कमना है आप सभी को मिलते हैं कुछ नए रेसिपी के साथ में नए वीडियो में